नमस्कार, आप देख रहे हैं mahua khabar, मैं हूं आपके साथ काजल ठाकुर। आज हम आपको valentine's Day और बसंत उत्सव के बारे में बताने जा रहे हैं, इस रिश्ते के बारे में बताने जा रहे हैं, क्योंकि दोनों का ही संबंध प्रेम से है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। valentine's Day पर लोग एक दूसरे को प्यार जताते हैं, उपहार देते हैं, तोहफे देते हैं। एक अनुमान के अनुसार पूरे अमेरिका में एक मिलियन से अधिक के गुलदस्ते हर साल बांटे जाते हैं। क्या आप जानते हैं कि ये दिन सिर्फ प्यार और उपहार के लिए नहीं, बल्कि जुनून, बलिदान और भक्ति की कहानी है। यही वैलेंटाइन डे का वास्तविक उद्देश्य है। कहा जाता है कि क्राउन प्रिंस क्लोडियस द्वितीय गोथिकस ने तीसरी शताब्दी में रोमन गणराज्य को नियंत्रित किया था। क्लोडियस एक अमानवीय शासक था। उसने कई सारे युद्ध लड़े, जिसकी वजह से उसके सैनिक धीरे-धीरे कम होने लगे। तीसरी शताब्दी के दौरान कई संघर्षों में शामिल होने के लिए उसे अच्छे सैनिकों की खोज में कठिनाई हो रही थी। क्लोडियस ने देखा कि जब लोग अपने प्यार और परिवार को छोड़कर सेना में भर्ती नहीं होना चाहते थे, तो उसने एक फरमान जारी करके रोम के सभी विवाह और शादियों को रद्द कर दिया, जिसकी वजह से कई लोगों के सपने चकनाचूर हो गए। कोई भी इस राजा की तानाशाही के विरुद्ध आवाज नहीं उठाना चाहता था। उस समय लोगों के लिए आवाज उठाने को एक नेक दिल रोमन कैथोलिक पादरी वैलेंटाइन आगे बढ़े। शासक के आदेशों के विरुद्ध जाकर उन्होंने गुप्त रूप से लोगों की शादियां करवाई। उसने युद्ध में शामिल होने वाले सैनिकों की भी शादी करवा दी थी। जूलियस सीजर को दो सौ उनहत्तर ईस्वी में पादरी वैलेंटाइन के बारे में जानकारी हुई। उसके बाद इनको कैद कर लिया गया और मौत की सजा सुना दी गई। पादरी वैलेंटाइन ने जेल में रहते हुए एक बहरी महिला के साथ रिलेशनशिप में जुड़ गए और इस महिला को जेलर की बेटी के रूप में जाना जाता है। कहा जाता है कि वैलेंटाइन ने अपनी कैद को शाम को आत्मभाषण की रचना की थी। पादरी वैलेंटाइन ने जेल में रहते हुए एक बहरी महिला के साथ रिलेशनशिप रखा और इस महिला को जेलर की बेटी के रूप में जाना जाता है। कहा जाता है कि वैलेंटाइन ने अपनी कैद की शाम को आत्मभाषण की रचना की थी क्योंकि उनके पास जेल में लिखने के लिए कुछ नहीं था। कहा जाता है कि उनके भाषणों ने उस बहरी महिला के कानों को ठीक कर दिया था, जिसकी वजह से अगले ही दिन रोमन अत्याचारियों ने पादरी वैलेंटाइन को पीटा, जिसकी वजह से उनकी मृत्यु हो गई। सेंट वैलेंटाइन ने अपने जीवन काल में हमेशा विवाह के लिए युवा जोड़ों को एकजुट करने के लिए अपनी सेवाएं दी। व्यक्तियों ने भले ही इस आदमी को मार डाला हो, लेकिन लोगों ने कभी इनके महान क-, जितने भी काम थे उनको नहीं भुलाया। प्रेम के प्रति वैलेंटाइन के आत्म बलिदान भक्ति पूरे यरूशलेम में प्रसिद्ध हो गई। अब पीढ़ी दर पीढ़ी उनके महान कार्यों को लोग उनकी मृत्यु के बाद भी याद करते हैं।
बाद में कैथोलिक चर्च में उनके नाम पर एक फेस्ट का आयोजन किया गया। लोगों ने इस वैलेंटाइन डे फेस्ट को मनाने के लिए 14 फरवरी को चुना। आपको जानकर हैरानी होगी कि वैलेंटाइन डे का मुख्य उद्देश्य वैवाहिक जीवन के लिए लोगों को जोड़ने का था और इस वैलेंटाइन डे पर अपनी शादी में प्यार बनाए रखने के लिए आप जो भी कुछ करते हैं वो आपके लिए हमेशा यादगार बन जाता है। कुछ लोग इस दिन अपने प्यार का इजहार करने के लिए कैंप फायर में डाइनिंग और लव मैसेज का आदान प्रदान करते हैं। ये सब करना भी आवश्यक है, लेकिन इसे सिर्फ एक दिन के लिए नहीं बल्कि पूरे साल अपने प्यार को किसी न किसी रूप में अभिव्यक्त करते हुए रहना चाहिए। तो ये थी वैलेंटाइन डे की कहानी, लेकिन अब हम आपको बताते हैं बसंत उत्सव की कहानी, क्योंकि आज ही के दिन बसंत उत्सव भी मनाया जाता है। उसके लिए आपको एक कहानी बताते हैं, क्योंकि जब देवी सती अग्नि में सती हो गई थी तो उनके वियोग में महादेव तपस्या करने चले गए थे। उसी बीच में सती ने देवी पार्वती के रूप में जन्म लिया और वो विवाह योग्य हो गई। लेकिन जब वो महादेव से मिलने पहुंची तो वो तपस्या में लीन थे। तब सभी देवताओं ने प्रेम की मूरत कामदेव और रति से प्रार्थना की थी कि वो अपने नृत्य से महादेव की तपस्या को भंग करें। तो कामदेव और उनकी पत्नी ने वहां पर नृत्य किया, लेकिन महादेव तब से नहीं उठे। हुआ ये कि कामदेव ने महादेव पर बाण चलाया, जिससे महादेव का तीसरा नेत्र खुल गया और उस नेत्र की अग्नि से कामदेव भस्म हो गए। जिसके बाद पृथ्वी की सारी सुंदरता लगभग समाप्त होने लगी थी। फिर उसी दिन से देवी रति ने कामदेव को जीवित करने के लिए तपस्या की और आज ही के दिन यानी बसंत उत्सव पर ही महादेव ने कामदेव को जीवित किया था। इसलिए इस दिन को प्रेम दिवस के रूप में मनाया जाता है। इसीलिए valentine's डे और बसंत उत्सव दोनों का ही संबंध प्रेम से है। ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके बताइएगा। अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।